आँखों में मंजिल थी, गिरे संभले मगर फिर भी चलते रहे। हवाओं ने बहुत कोशिश की मगर फिर भी चिराग आंधियों में जलते रहे। आज मेरे साथ है Parasnath yadav सर। आखिर कौन है ये Parasnath yadav? एक बिजनेसमैन और समाज सेवी, कमाते भी खूब है और दान भी बहुत करते हैं सर। आज हम लोग सर से जानने की कोशिश करेंगे कि सर एक लाख रुपया लोन का पैसा से कैसे crorepati बने, और दूसरा कि आज जो सर को आप देख रहे हैं ये इतना यंग लग रहे हैं, कुछ साल पहले जब मैं सर से मिला था तो ऐसा नहीं दिखते थे, काफ़ी मोटे थे, वेट बहुत ज़्यादा था और चलने में भी सर को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी। लेकिन अभी कुछ समय पहले जब मैं सर को देखा इनके बेटे के साथ तो मुझे यकीन नहीं हुआ। मुझे तो लग रहा था कि सर अपने बेटे के बड़े भाई लग रहे हैं, इतना ज़्यादा चेंज आया है। तो सबसे पहले स्वागत है सर आपका हमारे इस चैनल पर। तो हम लोग जानना चाहेंगे, हमारी ऑडियंस जानना चाहेगी सर कि कैसे आप एक लाख रुपया लोन का पैसा से crorepati बने सर। बहुत इंस्पायरिंग जर्नी है आपकी और बीच में बहुत अप्स एंड डाउन भी आपके लाइफ में आया है, तो कैसे उस टाइम अपना माइंड स्टेबल करके रखें, क्योंकि बहुत सारे पर्सन तो बिखर जाते हैं, टूट जाते हैं कि जब उनके पास पैसा नहीं होता है, लेकिन आप इतना कर्ज में होने के बाद भी करोड़ों तक का सफ़र आपने तय किया, आज इतना खुलकर दान करते हैं, सोसाइटी में लोगों की मदद करते हैं। सर हम आपसे जानना चाहेंगे सर प्लीज़।
सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद Dharambir सर, और सभी दर्शकों को भी मेरा प्रणाम। देखिए, सक्सेस का मूल मंत्र होता है साहस, धैर्य और आत्मविश्वास। किसी भी व्यक्ति की सफलता उसके आत्मविश्वास पर निर्भर करती है। आदमी के पास आत्मविश्वास है, साहस है, धैर्य है तो सफलता मिलती ही मिलती, इसमें कोई डाउट नहीं।
हाँ, हाँ, बिल्कुल।
हम हमारी दो एम थी, एक के बीपीएससी क्वालिफाई करना
अच्छा। हम्म, हम्म।
या बिजनेस करना। बीपीएससी में भी मैं लगभग लगभग सक्सेस था, लेकिन किस्मत साथ नहीं दिया, इसलिए नहीं हो पाया।
अच्छा अच्छा, क्या था वो इंसिडेंट, थोड़ा बताइए कि क्यों नहीं आप बीपीएससी क्रैक कर पाए, क्या रीज़न हुआ था?
बीपीएससी सर,
जबकि आप तो पढ़ने में अच्छे भी थे, सब कुछ था, लेकिन ऐसा क्या हुआ?
बीपीएससी सर हम पीटी क्वालिफाई किए दो बार।
हम्म, हम्म। अच्छा।
दूसरा बार में मेरी तैयारी बहुत अच्छी थी।
हाँ।
उसका एग्ज़ाम पड़ा था खगोल में।
हम्म।
खगोल से मैं परीक्षा दे रहा था। चार पेपर का वहाँ से दिया, एक पेपर मेरा पटना कॉलेजिएट में था।
हम्म हम्म हम्म,
तो खगोल में रहने की सुविधा थी, इसलिए लोगों ने कहा कि यहीं से आप पटना कॉलेजिएट चले जाइएगा।
अच्छा।
और वहाँ से जो भी टेंपू जाती है फुलफिल होके जाती है, बीच में रुकती नहीं है।
हम्म हम्म,
तो वहाँ से मैंने पाँचवें पेपर देने के लिए पटना कॉलेजिएट निकला, वहाँ से टेंपू से, बीच में टेंपू ख़राब हो गई।
अच्छा।
अब उधर से जो भी टेंपू आए फुलफिल है, कहीं बैठाने की जगह नहीं, जाने का कोई सुविधा नहीं।
हाँ हाँ।
किसी ने हमें लिफ्ट दी,
हम्म।
डाकबंगला चौक पहुँचे, वहाँ से टेंपू रिजर्व किए। टेंपू वाले को मैंने कहा कि पटना कॉलेजिएट जाना है, वो पटना कॉलेज लेके चला गया।
अच्छा।
देखिए कि ये ट्रेजिडी होती है कैसी।
हाँ।
पटना कॉलेज जाने के बाद पता लगा कि नहीं तो पटना कॉलेजिएट अपोजिट में है।
हम्म।
फिर वहाँ से आते आते मैं एक घंटा से ऊपर लेट हो गई
अच्छा। <laughs>
और इसका नतीजा हुआ कि मैं पांचवा पेपर में अपीयर ही नहीं, हालांकि चार पेपर में ही मेरा सिलेक्शन था, लेकिन पांचवा पेपर में अपीयर नहीं होने के कारण मेरा रिजल्ट नहीं आया।
अच्छा।
उस समय मैं बहुत फ्रस्ट्रेट था, लेकिन किसी तरह अपने आप को संभाला।
अच्छा।
उसके बाद मैं बिजनेस में आ गया।
मतलब भगवान भी चाहता था कि आप जॉब ना करें, आप जॉब बांटे, है ना?
बिजनेस बांटे,
<laughs> ये चीजें है।
ऊपर वाले की मर्जी है, जो चाहते हैं वही होता है। तो मैं यहाँ भैया के नाम से रजिस्ट्रेशन था, तो वहाँ मैं आ गया, सप्लायर था बीएसएल में।
हम्म हम्म, अच्छा।
तो कुछ दिन काम किया। उसके बाद मेरे क्या दिमाग में आया, एक आदमी कहा कि भाई मेरा लोन सेंक्शन करा दीजिए।
अच्छा।
बियाडा के चेयरमैन थे सुरेंद्र यादव, थोड़ा सा अप्रोच कीजिए, हमारा बियाडा अथी P M R Y L loan pass करवा दी।
हाँ हाँ।
उनके लोन पास कराने के चक्कर में मैंने खुद अपना लोन पास करवा लिया,
<laughs> अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है।
समझे। उसके बाद मेरी वहीं से जर्नी शुरू हुई।
हम्म।
लोन पास हो गया, उसी एक lakh Loan से मैंने बिजनेस शुरू किया।
अच्छा।
वो एजेंसी वगैरह, मैं इसके पहले भी एजेंसी कर कर आया था, छोटा भाई को एजेंसी डेवलप कर कर दे कर आया था यहाँ।
हम्म हम्म हम्म,
तो यहाँ भी मैं सप्लायर का काम भी देख रहा था और एजेंसी के काम भी देख रहा था, चल रहा था।
बहुत सारे प्रॉब्लम आती है।
अच्छा, ये बताइए मुझे, एक लाख रुपया का लोन लिया आपने और उसके बाद बिजनेस स्टार्ट किया और आप करोड़पति बन गए।
हम्म।
क्या ऐसा हुआ कि बीच में और भी कुछ अप्स एंड डाउन फिर आया?
जी, बहुत सारे आई। एजेंसी मेरा अच्छा खासा चल रहा था, टर्नओवर भी अच्छा था, लेकिन एक समय आया, एक के आज हम बुक लाइन में हैं, मेरा नेशनल बुक सेंटर है, होलसेल का किताब का दुकान है।
हम्म हम्म। अच्छा। हाँ हाँ।
तो इसमें आने के चक्कर में मैं एक बार फिर ग्राउंड में आ गया,
अच्छा, मतलब आपका ग्राफ ऊपर जा रहा था, फिर धड़ से आप नीचे आ गए।
नीचे आ गए।
अच्छा।
हुआ ये कि कृष्णा बुक सेंटर था, उन्होंने कहा कि आप हमें कुछ इन्वेस्ट कीजिए बुक में और हम लोग पार्टनरशिप में काम करेंगे।
अच्छा। हम्म हम्म।
वहाँ मैंने इन्वेस्ट कर दिया और इन्वेस्ट करने के बाद किताब आया नहीं। एजेंट से मिला तो बोला कि नहीं, आपको करना है तो आप सेपरेट कीजिए, उनके पास बहुत सारा कंपनी का बाकी है, इसलिए किताब नहीं आ पाएगा।
अच्छा।
तो हम कृष्णा जी को बोले कि भाई आप मेरा पैसा रिटर्न कर दीजिए। तो उन्होंने असमर्थता जाहिर की, बोला किताब आप दुकान ले लीजिए।
हम्म। अच्छा।
अब मजबूरी में हमको दुकान लेना पड़ गया और मैंने डबल पैसा इन्वेस्ट हो गया।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
अच्छा, एक चीज़ और बता दूं मैं कि एक लाख जो पैसा मैंने लिया उसके बाद भैया का भी काम हमने कमा कर दिया, लेकिन किसी से एक पैसा
अच्छा, मतलब आप फैमिली से कोई सपोर्ट नहीं लिए?
लिया नहीं, कोई सपोर्ट नहीं लिया मैंने। अपने बल पर, वो एक लाख के रुपये के बल पर ही मैंने आगे बढ़ा।
अच्छा।
और बिजनेस भी ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन पैसा इन्वेस्ट होने के चलते कैंडिको लॉजेंस का मेरा एजेंसी था, उसको पैसा नहीं जाने के कारण एजेंसी चला गया।
हम्म हम्म। हम्म।
और एजेंसी जाने के बाद नतीजा ये होता है कि मार्केट का पैसा मार्केट में ही रह जाता है।
अच्छा।
तो उस समय ऐसी परिस्थिति आई कि मार्केट में पैसा फंसा का फंसा रह गया, इधर में आपका दुकान में पैसा फंस गया
हाँ। हम्म हम्म।
और ऐसी स्थिति आ गई कि हम क्या करें। फिर ग्राउंड पर आ गए,
अच्छा, मतलब हर जगह पैसा आपका ब्लॉक हो गया, कुछ पैसा हाथ में नहीं है, कर्ज में है आप।
अब फिर हाँ, ब्लॉक हो गया, हाथ में नहीं है और फिर काम करना है, आगे बढ़ना है, कैसे बढ़े, क्या करें।
हाँ।
उस समय आदमी हतोत्साह हो जाता है। लेकिन मैं सबको बताना चाहूँगा कि परिस्थितियाँ, हाँ, परिस्थितियाँ आती है।
हाँ, ये ये यही सोच चाहिए हमको। जी।
आप कोई भी काम कीजिएगा तो ऐसी परिस्थिति आएगी कि आप को उबरना उससे मुश्किल लगेगा।
लेकिन थोड़ा सा धैर्य, थोड़ी सी साहस, थोड़ा सा आत्मविश्वास लेकर आप चलेंगे तो हर परिस्थितियाँ चेंज हो जाती है।
हम्म। वाह।
हमको परिस्थितियों से लड़ना सीखना पड़ेगा। आप परिस्थितियाँ से लड़ेंगे, परिस्थितियाँ अपने आप सॉल्व हो जाएगी।
बिल्कुल।
उसके लिए साहस, धैर्य और आत्मबल की आवश्यकता होती है। मैंने वही किया, मैंने कभी हार नहीं माना
हम्म हम्म।
कि मेरे अकाउंट में एक भी पैसा नहीं है, बिजनेस करना है, कैसे होगा, क्या होगा। फिर मैंने बढ़ना शुरू किया। मैंने सोचा कि अब एजेंसी में तो ट्रिपल पैसा लगता है।
हम्म
फिर मैं चेंज, ट्रैक चेंज किया और एजेंसी से मैं बुक लाइन में आया।
अच्छा।
बुक लाइन से कुछ सपोर्ट मिला कि किताब बिकने के बाद ये आप बैंक बिल्टी के थ्रू पैसा दे सकते हैं, तो थोड़ा सा विकल्प मिला।
अच्छा। अच्छा, ठीक है।
उसमें मैंने आगे आगे बढ़ना शुरू किया। आगे बढ़ते बढ़ते खैर कंपनियां भी शुरू शुरू में हर कोई परेशान करता है, कंपनियां भी वादा की, वादा करने के खिलाफ चली गई।
हाँ। हाँ।
तो बोला कि मैंने किताब भेज दूंगा, किताब भेजी नहीं। फिर मैंने, मुझे कर्ज लेकर इंटरेस्ट पर पैसा लेकर उसको पैसा भेजना पड़ा।
हम्म
फिर मैंने जर्नी वहाँ से शुरू की। शुरू शुरू में कठिनाइयाँ होती है, हमने भी झेला, बहुत सारी कठिनाइयाँ झेली।
हम्म।
नतीजा आज आपके सामने है,
चलिए, बहुत इंस्पायरिंग जर्नी है। अगर इसको एक शब्द में या एक लाइन में कहा जाए तो कहते हैं ना, माना कि वक्त सता रहा है मगर बहुत कुछ सिखा रहा है। तो वही चीज़ हुआ है कि सर के लाइफ में इतना अप्स एंड डाउन आया, ऊपर जाने के बाद फिर धड़ाम से नीचे आ जाना, क्या करना, जब एक दरवाज़ा बंद होता है तो एक दरवाज़ा खुल जाता है, है ना।
खुल जाता है,
तो वो उस टाइम दिखता नहीं है, लेकिन हौसला रखे, विश्वास रखे तो सब सॉल्व हो जाता है, वो दिखने लगता है फिर धीरे धीरे।
सब सॉल्व हो जाता है, मैट्रिक होता है आपके साथ। आप देखिए कि कहीं जा रहे हैं, आप अनजान जगह जा रहे हैं, दिखेगा कि रोड नहीं है, वहाँ से रोड कैसे जाएंगे, लेकिन कम से कम उस वहाँ तक तो पहुँचिए जहाँ तक दिख रहा।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। हाँ।
वहाँ पहुँचिएगा तो आपको कहीं ना कहीं से रोड दिखेगा, वो भले थोड़ा साइड से हो, थोड़ा संकीर्ण हो, लेकिन रास्ता मिलेगी।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
तो आवश्यकता है कि आप आगे बढ़िए।
रास्ता मिलता है।
तो आवश्यकता है आगे बढ़ने की।
हाँ, ये जरूरी है।
आप अगर सफलता चाहते हैं तो आगे बढ़ते जाइए, हतोत्साह कभी मत होइए। ये मत सोचिए कि मेरा जर्नी यहीं समाप्त हो गया, अब मैं क्या करूँगा। मैं भी हतोत्साह हो गया रहता तो आज घर चला गया रहता कि मेरे भी घर पर बहुत सारे खेती बाड़ी है, खेती बाड़ी करता रहता।
हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। मतलब यही,
लेकिन मैंने कभी हतोत्साह नहीं हुआ।
हाँ, मतलब भरोसा था कि लाइफ में कुछ ना कुछ अच्छा जरूर कर लूंगा।
हमको देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि अपने आप पर विश्वास रखिए, ऊपर वाले पर विश्वास रखिए।
हाँ।
आप अगर सही किए हैं, आप आपका कार्यक्रम, आपका क्रियाकलाप, आपका आचरण सही है तो ऊपर वाले आपको कभी निराश नहीं करेंगे।
हाँ। वाह, बहुत इंस्पायरिंग, बहुत इंस्पायरिंग बात सर कहे हैं सर। आप अपने आप पे भरोसा रखिए, भगवान पे भरोसा रखिए, अपने कर्म पे भरोसा रखते जाइए, तो आप आगे बढ़ते रहिए।
बस आप आगे बढ़ते जाइए।
तो शायद यही सफ़र था सर का कि एक lakh Loan के पैसे से करोड़ों तक का सफ़र इन्होंने तय किया। अच्छा, ये दान जो आप करते हैं, समाज सेवा जो करते हैं आप, या पहले से आदत थी कि कुछ साल के बाद बना आपका? इसमें आपका
देखिए, ये ये सब माँ बाप का कुछ जो संस्कार है वो साथ में रहता है।
हाँ, साथ में, ठीक है।
मेरी माँ का संस्कार, फादर का संस्कार थे दूसरों की सहायता करना, दूसरों के लिए कुछ करना।
हाँ हाँ। हम्म हम्म,
देखिए, हम लोग मानव समाज में हैं तो हमारा फर्ज बनता है चिड़िया चुड़ुंग अपने लिए, हर जानवर जीव जंतु अपने लिए तो सभी कर लेते हैं, लेकिन मानव जोनी में, इतनी श्रेष्ठ जोनी में आने का मकसद ये होता है कि आप अपने से उठकर कुछ दूसरों के लिए कीजिए,
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म, बिल्कुल। चलिए,
और यही सबसे बड़ा मानव धर्म है।
तो हम लोग जान पाए कि सर जो ये दान करते हैं ये मम्मी पापा के संस्कार से ही मिला है सर को। तो ये बहुत अच्छी सोच है कि जितना भी आप कमाते हैं ना उसका कुछ परसेंट, भले एक परसेंट ही हो, आप चाहो तो डोनेट कर दो, या जितना आप सक्षम होते हो कम से कम आप दो, कुछ भी दो आप, है ना।
जी बिल्कुल बिल्कुल, आप जो देते हैं वो ये मत सोचिए कि आप अपने से देते हैं, गॉड ने आपको दिया है उसके लिए, और आप जो देते हैं वो किसी पर एहसान भी नहीं करते हैं, आप अपने पर एहसान कर रहे हैं।
हाँ हाँ, दिया है। बिल्कुल बिल्कुल।
आप अपने, और आप, हमने खुद एहसास की धर्मवीर सर कि आप किसी को कीजिएगा तो आपका ऑटोमेटिक फलीभूत होता है।
हम्म हम्म, जी। ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स, बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
आप किसी को दीजिएगा तो आपको कभी कमी नहीं होगी, आपका कैसे पूरा होता है, आपको कभी भी किसी तरह का कमी महसूस नहीं होगी।
हाँ,
देने से आपका बढ़ता है, घटता नहीं है सर।
बिल्कुल बिल्कुल। मतलब एक लाइन में कहा जाए ना जी।
आदमी सोचता है कि हम देते हैं, देंगे तो मेरा नुकसान होगा।
हाँ।
ये सोच जो है ये बहुत निम्न है, निम्न सोच है।
जी। निम्न सोच। बिल्कुल।
आपका सोच ये होना चाहिए कि आप जितना दीजिएगा उतना ही आप प्रोग्रेस कीजिएगा।
हाँ।
भगवान ने दिया है आपको इसलिए कि आप दूसरे की मदद कीजिए।
मदद करें, बिल्कुल।
अगर आप अपने में सीमित रह गए तो आप अपने तक सीमित रह जाइएगा, फिर उस लायक नहीं कभी बनिएगा कि आप दूसरे के के लिए खड़े हो सके।
ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स। बिल्कुल। ये ये बहुत अच्छा बात बोले सर आप। तो अगर कहा जाए तो प्रकृति कभी भी आपको देती नहीं है, हमेशा लौटाती है। जो आप दोगे ना वही लौटाएगी आप।
लौटाती है, लौटाएगी, हंड्रेड परसेंट सही है।
क्लियर है। तो इसका मतलब क्या है ना कि अगर आप देते हो तो एक फीलिंग आती है कि भगवान ने मेरे को दिया है तो शायद आज इसलिए मैं कैपेबल, क्योंकि भिखारी कभी भी किसी को देता नहीं, हमेशा वो मांगता है। तो अगर आप सक्षम है, वही आदमी दे सकता है जो सक्षम है। तो ये बहुत अच्छी सोच लगी सर। अब आप हाँ कुछ बोलना चाहते हैं आप?
एक मैं कहानी सुनाऊं।
हाँ बोलिए सर।
एक ने कहा, दो दोस्त थे, एक ने कहा कि भगवान मुझे ऐसा बना दो कि मैं सिर्फ लेता रहूं, किसी को देना ना पड़े।
हम्म। हाँ। <laughs> अच्छा।
और उसी का एक दोस्त था, उसने कहा कि भगवान मुझे ऐसा कर देना कि मैं लोगों की सहायता लोगों को देता रहूं।
अच्छा। <laughs>
तो भगवान अगले जन्म में जो लेने वाला था उसको भिखमंगा बना दिया।
हम्म। हाँ। अच्छा। <laughs> हाँ।
वो केवल लेता है, उसको देने का काम नहीं है, उसको लेने का काम है।
बस। हाँ।
और दूसरे दोस्त को धनवान बना दिया, वो बांटते रहो बांटते रहो बांटते रहो, तो
बांटते रहो। मतलब उस उस शहर का वो सबसे बड़ा भिखमंगा बना और वो सबसे बड़ा दानवीर बना वहां का।
दानवीर बना। तो ये सोच है, जैसा आपकी सोच होगी वैसा भगवान भी करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए बहुत अच्छा लगा। कुछ लोग माइंड में ये रखते हैं कि हमको जितना मिलेगा हम उतना अमीर बनेंगे, गलत सोच है, ये भिखारी की सोच है।
बस बस ये हम्म, बस ये
ठीक है, आप जितना दोगे उतना अमीर बनोगे आप।
अमीर बनोगी, सही बात।
<laughs> चलिए बहुत अच्छा लगा सर। अच्छा, अब आपके हेल्थ से रिलेटेड हम कुछ बात करना चाहेंगे सर।
जी सर।
आपका हेल्थ पहले बहुत ज़्यादा था, वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, चलने में तकलीफ होती थी। थोड़ा सा उस दर्द को आप एक्सप्लेन कीजिए और कैसे आपने उस दर्द से बाहर निकला वो हम जानना चाहते हैं, क्योंकि हर किसी की बात नहीं है सर, हर कोई इतना ज़्यादा मतलब कमिटेड नहीं हो सकता है, इतना ज़्यादा डिटर्मिनेशन नहीं आ सकता है कि इतना ज़्यादा वेट से इतना मेंटेन करना, मतलब ये तारीफ के काबिल है सर।
ये सर देखिए, एक तो चैलेंज मैंने बिजनेस में एक्सेप्ट की,
हम्म।
दूसरा चैलेंज मेरे लिए ये हो गया कि दस साल मैंने पैदल नहीं चला।
अच्छा।
मैं जब चास में इंटर किया तो मैं चलना, पैदल चलना भूल गया।
हम्म। अच्छा।
मैंने डेरा से दुकान और दुकान से डेरा, गाड़ी से ही। नतीजा ये हुआ कि मेरा हंड्रेड के जी वेट हो गया।
हाँ।
हंड्रेड के जी सर। मेरा स्थिति था कि दस कदम हम नहीं चल पाते थे।
अच्छा।
जैसे भी चले, पैर कैसे रखें ये मेरे को समझ में नहीं आता।
हम्म।
जैसे भी रखते थे पैर में चनक चनकने लगता था, दर्द होने लगती थी।
अच्छा।
मेरे लिए एक बहुत बड़ा ये चैलेंज हुई है कि हम तो अगर उस चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं करते तो आज हमको उठाने और बैठाने के लिए दो आदमी लगते।
हम्म।
ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई थी। हमने देखा कि अरे ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई।
हम्म।
हमने फिर चलना शुरू किया।
अच्छा।
कुछ दिन थोड़ा दूर गए, उसी तरह दबा दबा कर पैर दर्द कर रहे, लेकिन उस उसी दर्द को दबा दबा कर चलते चलते पैर थोड़ा सा गरमाने लगा, नस गरमाया तो चलना थोड़ा सा आसान होने लगा।
हम्म हम्म
चलते चलते चलना स्टार्ट किया मैंने।
हम्म,
उसके बाद मैंने जिम ज्वाइन किया। जिम में तीन तीन साढ़े तीन तीन घंटा मैंने पसीना बहाया, ऊपर से नीचे ले मैं मैंने पूरा भींग जाता था।
हाँ।
यस। और जिम में मैं तीन महीना में बाईस किलो वेट कम किया सर।
<laughs> अच्छा।
जी। और उस जिम में मेरा आफ्टर बिफोर का फोटो बना हुआ,
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
आप उसको दिखा सकते हैं, मेरे पास है।
हाँ, मैं अब जरूर भेज दीजिएगा, मैं दिखाऊंगा उसको।
हाँ। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था और उस चैलेंज को मैंने आज कंप्लीट कर कर पूरा आपके सामने फिट एंड फाइन हूँ, कंप्लीट हूँ। आज मैं दौड़ सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ, हैं।
<laughs> बिल्कुल।
तो ये मेरे लिए सबसे बड़ी चैलेंज था। उसमें अगर मैं दर्द से, दर्द के कारण चलना छोड़ देता, परिश्रम करना छोड़ देता, मेहनत करना छोड़ देता, तो आज हमारी स्थिति दयनीय होती।
हम्म।
लेकिन मेरे पास धैर्य, साहस और आत्मविश्वास था कि मैं सोच लिया था कि मैं इसको कम कर कर और अपने आप को फिट कर कर दिखाऊंगा, और वो मैंने किया।
हाँ हाँ। अच्छा, आपको क्या लगता है कि ये जो हेल्थ आपका कम हुआ है इसमें एक्सरसाइज का ज़्यादा हाथ है कि न्यूट्रिएंट का हाथ था? क्या लगता है?
देखिए,
आप खाने पीने में भी कुछ कंट्रोल किए?
हाँ, खाने पीने में भी जैसे कि मैं चाय बहुत लेता था, चाय बंद कर दिया।
हम्म
मीठा बहुत खाता था मैं, मीठा बंद कर दिया, है ना।
हम्म। अच्छा।
और थोड़ा सा डाइट फॉलो किया, थोड़ा सा खान पान पर भी
तो सुबह उठते सुबह उठते के साथ ही आपका पहला डाइट क्या होता है?
मैंने अंकुश लगाया।
पेट में क्या जाता है?
सुबह उठते उठते समय तो मैं पानी पीता हूँ,
हम्म।
दो गिलास पानी पिया, लैट्रिन गया, उसके बाद वर्कआउट किया।
हम्म। हम्म।
वर्कआउट करने के बाद आया तो प्रोटीन लेता हूँ।
अच्छा, वे प्रोटीन लेते हैं अपना।
हम्म, ये प्रोटीन लेता हूँ।
हाँ।
उसके बाद अभी का डाइट मेरा, अभी का मैंने नाश्ता में मेरा फ्रूट्स है।
हम्म।
दोपहर को वही रोटी चावल
ठीक है।
दाल सब्जी ये सब, दही वगैरह सब है।
हाँ हाँ। हाँ।
शाम को भुंजा है और रात में फिर रोटी है, रोटी सब्जी जो।
अच्छा ठीक है। रोटी है। रात का डिनर आप कब तक ले लेते हैं?
रात का डिनर मैं साढ़े आठ तक ले लेता हूँ, साढ़े आठ से नौ बजे।
साढ़े आठ तक ले लेते हैं, है ना? मतलब इसके अंदर ही ले लेते हैं, है ना?
हाँ, चूँकि ये देखिए रात का ही डाइट आपको ज़्यादा नुकसान करता है।
हाँ।
रात में डाइट एकदम हल्का करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं सबको कहना चाहूँगा, सभी दर्शकों को बोलना चाहूँगा कि रात का डाइट आप जितना जल्दी ले लें, सोने से बहुत पहले,
हम्म हम्म हम्म।
और डाइट कम लें, हाँ, बहुत माने हल्का डाइट लें तो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा हो।
और कम ले, बहुत अच्छा। बहुत अच्छा है। तो आज भी लगता है आप एक्सरसाइज कंटिन्यू रखे हैं?
जी, आज भी दो घंटा सुबह में मेरा एक्सरसाइज।
करीब कितना देर आप एक्सरसाइज करते हैं आज? अच्छा, दो घंटा अभी भी आप कंटिन्यू रखे हैं।
जी जी जी।
चलिए देखिए, मतलब बहुत सारे लर्निंग हम लोग को आज मिला है।
आज आज मैं जिम में जब कोरोना था उस समय मैं जिम नहीं जा पा रहा था, तो मैं यहाँ से मतलब कि ये राम मंदिर से आगे पैदल जाता था, उसके बाद फील्ड में, वन वाला फील्ड में जाता था, वहाँ चार पांच राउंड मैं दौड़ता हूँ आज भी।
हम्म हम्म। <laughs> अच्छा अच्छा।
जी हाँ, उसके बाद ये आधा घंटा पौन घंटा एक्सरसाइज करता हूँ, फिर वहाँ से पैदल आता हूँ।
तो
यानी छः किलोमीटर का मेरा रन रनिंग हो जाता है।
रनिंग हो जाता है ना।
जी
चलिए वो तो ये तो फ्यूचर में आप कंटिन्यू रखिएगा, इसको तो छोड़ना नहीं है ना।
जी नहीं, वो तो देखिए आज ये सभी से मैं बोलना चाहूँगा कि आप अगर स्वस्थ रहना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हमको दवा ना खाना पड़े,
<laughs> हम्म हम्म,
तो सुबह के एक घंटा कम से कम आप अवश्य निकालिए अपने शरीर के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि बहुत बड़ा लर्निंग है।
एक्सरसाइज कीजिए, योगा कीजिए, जो भी करना है, एक घंटा डेढ़ घंटा आप अगर देते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको फिर दवा नहीं खाना पड़ेगा।
अरे वाह। <laughs> चलिए, बहुत ज़्यादा लर्निंग आज हम लोगों को मिला है सर के इस टॉक से। तो ओवरऑल हमने देखा कि हेल्थ और वेल्थ दोनों पे सर बहुत भरपूर काम किए हैं। आज दोनों की कमी महसूस नहीं होती है सर को, बहुत अच्छा लाइफ में ग्रो कर रहे हैं। और कौन सी बातें आपको अच्छी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्या लर्निंग आपको मिली है वो भी बताइएगा, और क्या सुझाव देना चाहते हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो देखने के लिए, लाइक करने के लिए दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।